Welcome back free me Jano. चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के मौसम का हाल। वीडियो की शुरुआत की जाए उससे पहले कमेंट सेक्शन में अपने जिले का नाम जरूर बताएं। साथ ही अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपको बता दें कि
के 16 राज्यों में कहर बरपाएगा मानसून। देश के 16 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अगले पाँच दिनों तक राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। मौसम विभाग की ओर से जारी की गई चेतावनी के अनुसार अगले कुछ दिन में मानसून कहर बनकर टूटेगा। उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, तेलंगाना, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, ओडिशा, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में भारी से भारी बारिश की संभावना जताई गई है। नदियां उफान पर हैं। पहाड़ी राज्यों में भूस्खलन की घटनाएं लगातार सामने आ रही हैं। इससे पहले शुक्रवार शाम को अमरनाथ गुफा के पास बादल फटने से कई श्रद्धालुओं की मौत हो गई और कई बाढ़ में बह गए। मौसम विभाग ने एक दिन पहले यहां भारी बारिश की चेतावनी जारी की थी। आईएमडी ने देश के 16 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में अगले पाँच दिनों तक गरज और बिजली के साथ बारिश का अनुमान जताया है। अगले बुलेटिन में बता दें कि मौसम भविष्यवाणी की गई है। जम्मू कश्मीर में रविवार यानी 10 जुलाई को बहुत भारी बारिश हो सकती है। शुक्रवार शाम को अमरनाथ गुफा के पास बादल फटा था। इस घटना में कई श्रद्धालुओं ने जान गंवाई और कई लोग बह गए, जिनका रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। यूपी, राजस्थान, पंजाब में गर्मी से राहत। इस बीच उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब को गर्मी से राहत मिलने की भविष्यवाणी की गई है, क्योंकि मौसम विभाग ने अपने बुलेटिन में कहा है कि इन राज्यों में बारिश होने की संभावना है। अगले पाँच दिनों में यूपी में बिजली और गरज के साथ छुटपुट वर्षा की संभावना है। अगले पाँच दिनों बाद पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, राजस्थान के इलाकों में छुटपुट बारिश हो सकती है। कुछ जगहों पर भारी से ज्यादा भारी वर्षा होने की संभावना है। 10 जुलाई को भारी बारिश होगी। 16 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में अलर्ट जारी किया है। अगले पाँच दिनों में 13 जुलाई तक छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, महाराष्ट्र, गुजरात, केरल, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में गरज के साथ और बिजली गिरने की भारी संभावना है। 10 जुलाई को जम्मू कश्मीर में, 10, 11, 12 जुलाई को हिमाचल में और 11, 12 को उत्तराखंड में गरज के साथ बिजली के साथ बहुत भारी वर्षा होगी। इसी के साथ 24 घंटे के दौरान तेलंगाना, उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, दक्षिणी उड़ीसा, दक्षिणी मध्य प्रदेश के कुछ हिस्से, विदर्भ, मराठवाड़ा, कोंकण, गोवा, दक्षिण गुजरात और तटीय कर्नाटक में हल्की से मध्यम बारिश और कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। उत्तराखंड, हिमाचल, केरल और उत्तर प्रदेश की तलहटी में हल्की से मध्यम बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार सिक्किम, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम के कुछ हिस्से, अरुणाचल प्रदेश, ओडिशा के शेष हिस्से, मध्य प्रदेश, गुजरात, आंतरिक कर्नाटक, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। पंजाब, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश, दिल्ली और उत्तरी राजस्थान में एक या दो स्थानों पर मध्यम बारिश होगी।
शेष पूर्वोत्तर भारत, पश्चिम बंगाल, बिहार और झारखंड के हिस्सों में हल्की मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं मध्य प्रदेश में भारी बारिश और बिजली गिरने की संभावना है। मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी है। मध्य प्रदेश के तेरह जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है, जबकि अधिकतर संभाग में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। राजधानी भोपाल में सुबह से ही गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। मध्य प्रदेश के जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। मध्य प्रदेश के धार, इंदौर, अनूपपुर, शहडोल, अलीराजपुर, बड़वानी, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, झाबुआ, मंदसौर, सिवनी में भारी बारिश हो सकती है। बता दें कि कुछ हिस्सों में हल्की से हल्की वर्षा हो सकती है। बारिश होने से तापमान में कमी होगी, गर्मी से लोगों को राहत मिलेगी। मानसून पूरी तरह से एक्टिव हो चुका है, जिससे वेदर सिस्टम एक्टिव होने की वजह से प्रदेश में बारिश हो रही है। वहीं बंगाल की खाड़ी में भी मानसून एक्टिव है। ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके प्रतिक्रिया दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।